आज की इस वीडियो में हम ये मारूती सुजुकी नहीं टोयोटा है गाड़ी कोंची है ये बिरीजा बिरीजा है पर ये तो टोयोटा का लोगो लिखा इसमें लिखा टोयोटा का है लेकिन अंदर बिरीजा है आज की इस वीडियो में हम करने वाले है तोयोटा अर्बन क्रूजर का कम्प्लीट जनल सर्विस इस वीडियो में आपको बताए अंदर गें सर्विस का एंडर प्रोसेस जैसे का अमारे एक्सपट टेक्निशन सकर्ण को थो तो प्लीज जिस चनल को सबस्क्राइब कीजिए और आपको उमारे वकशाग के सारे लेटेस्ट आपडेट्स भिलेगे तो कोई भी गाड़ी सर्विश करने से पहले हम सबसे पहले इसके इंजिन को जरूद है तो इसका हम नॉर्मल ओल ड्रेंड करके कार को सर्विश करेंगे सब्सक्राइब हम इसका एर फिल्ड का कर देख काफी ज़्यादा खराब है आप देखसे पूरा चोक हो चुका है तो इसका फोटो और कोडिशन कस्टमर से शेयर किया जाएगा कस्टमर का अप्रूवल आने पर हम इसे रिप्लेस करेंगे नेक्स्ट हम इस कार का AC विल्डर इंस्पेक करने वाले तो AC विल्डर की भी कंडिशन हमें काफी जादा खराब लग रही है तो इसका भी फोटो और कोडिशन कस्टमर से शेर किया जाएगा अपरोल आने पे हम उसे रिप्लेस करेगे नेक्स्ट हम इस कार को रैंप पे उपर लिफ करेगे इसके चारो विल्बेरिंग, स्टेरिंग रैक प्ले और बॉल्डर इंस्पेक करेगे तो अब हम इस कार का फ्रेंट का विल्बेरिंग चेक कर रहे तो विल्बेरि में कोई भी प्रॉब्लम होगा तो shock absorber में vibration feel होगा और humming noise आएगा तो अब देख सकते हैं हमारी technician एक हाथ shock absorber पे रखा है और दूसरे हाथ से wheels को move कर रहे तो अगर wheel bearing में कुछ भी problem होगा तो उनके shock absorber में उनको vibrations आएगा तो इनोत भाई ऐसा कुछ problem लग रहे हैं इसमें तो इसका wheel bearing काफी अच्छी condition में ऐसे हम कार के चारो wheel bearing चेक करेगे next हम इस कार का steering rack play and ball joints inspect करेगे तो इसे wheels को tilt करके हमें play का थोड़ा अंदाजा आ जाता है however हमें tire को कोड़ के detail में चेक करना आता है तो कुछ play लजा तो okay है play में भी problem लिए तो अभी हम ऐसे पीछे का wheel bearing भी चेक कर रहे है तो पीछे के wheel bearing में कोई noise तो पीछे के wheel bearing में भी problem लिए तो कार के हमने चारो wheel bearing चेक किये चारो wheel bearing की condition काफी अच्छी है next हम इस कार के चारो tires remount करेगे और इसकी चारो brake cinch पे करके उसे service करेगे तो अभी हम इस कार के front के brake cinch पे करें जिसमें हम सबसे पहले brake pad की condition चेक करेगे और इसकी health तो brake pad की condition जो है वो काफी ज्यादा decent है काफी अच्छी है इसमें अच्छा खासा दिखने से और वो material हाड भी नहीं हुआ है कई से damage भी नहीं है तो brake service करते टाइम हम इसकी caliper pin का भी lubrication करते हैं यह करना भी काफी ज़रूर ही होटा है अब हम इस कार के पीछी के brakes inspect करें जिसमें हम सबसे पहले brake liner की condition चेक करेंगे तो brake liner तो नहीं जैसा है next wheel changer का movement चेक करेंगे और इसमें कोई leakage है कि नहीं हो चेक करेंगे सब्सक्राइब करें जिसमें हमारी टेक्निशन सबसे पहले चेक करेंगे कि इसमें कोई leakage का issue है के नहीं जैसे कि coolant leakage, transmission or leakage या engine or leakage तो उनत भाय इसमें कोई leakage का आपको issue नजर आ रहा है गाड़ी में इंडियन वाल भी leakage नहीं है, Poland का भी leakage मेरे को नहीं दिख रहा है तो हम गाड़ी अच्छा है गाड़ी almost brand new है, गाड़ी की running भी काफी कम हो चुकी है और नीचे से यहां पर कुछ भी impact भी हमें नजर नहीं आ रहा है तो इसमें leakage का तो कोई भी problem नहीं है अभी अगले step में हम गाड़ी का suspension चेक करेगे, suspension के सारे parts चेक करेगे हम, जैसे कि steering rack में play है कि नहीं, linkage, lower arm की bushings, ball joints, shock absorber, सारी चीज़े थरोली चेक करेगे तो विनोत भाई, suspension में कुछ damage, कुछ काम, अब play भी किसी चीज़े भी नहीं है, suspension भी इसका almost एकदम good है, मतलब नए जैसा ही है दुसरे side का भी हम मेंसे चेक करेगे दुसरे side में सारे parts चेक करेगे, shock absorber, linkage, steering rack, lower arm XL में कोई problem ओके, तो ये गाड़ी almost brand new है, तो इसमें कुछ हमें काम तो इसे नजर नहीं आ रहा है तो suspension भी आगे का, इसमें कोई problem नहीं है, ऐसे हम पीछे की तरफ जाएगे, silencer का pipe, brake line के pipe pushing भी बराबर है तो silencer में भी कोई damage नहीं दिख रहा है, fuel tank fuel tank भी okay, कई से भी damage नहीं है, और पीछे जाएगे, पीछे का suspension चेक करेगे जिसमें पीछे का shock up, फिर coil spring के pad पीछे के shock up में भी कोई issue नहीं है, उसमें भी कोई leakage नहीं है coil spring के pad कैसे है, पुरा नया गाड़ी है, इसमें trial में भी हमें suspension का कोई noise नहीं आया तो इसके under body में हमें कुछ भी काम नजर नहीं आया, चाहे गाड़ी brand new हो या पूरा नी, हमारी service में हम गाड़ी को पूरा ऐसे ही thoroughly inspect करते हैं, और इसका report बना के customer से share करते हैं next हम इस car का पूराना engine oil drain करेगे अब हम इस car को oil filter replace करें और आप difference देख सकते हो पूरा new oil filter का, compare to the new one, यह new oil filter अभी हम इस car में install करेगे next हम इस car में new engine oil filter करेगे and आप देख सकते हो हमारे दूसरी technician ने इसका पूरा video shoot कर रहे, new engine oil filter करते हुए ताकि customer को सारा updated रहे कि उनकी गाड़ी में क्या काम हो रहा है, because we believe in complete transparency next हम इस car का break oil भी top up करेगे, next हम इस car में coolant top up करेगे so अभी हम इस car के tires inspect करे, जिसमें हम सबसे पहले check करेगे, इसमें को external damage हेके नहीं जैसे कि कई से cut, crack या कई से major punches होगे रहा, ऐसा कुछ है कि नहीं तो overall tires में हमें कई से भी external damage नजर नहीं आ रहा है, यह tire almost brand new जैसा है अभी हम इसका depth check करेगे through depth gate, जिसे हमें इसका actual depth कितना है, threading कितना है, वो पता चलेगा तो यह हमारा depth gauge है, tire का, तो इसे इस point पर रखके हम चेक करते है, tire का depth, 4 mm का gap आ रहा है, जो की काफी decent है, से में से हम car के 4 tires की condition inspect करेगे, और इसका report बनाके customer से share करेगे next time हम इस car के battery का health check करेगे through multimeter, हम car को multiple tank start करके बंद करेगे, बैटरी का health check करेगे इस चालो करो, बन करो, headlight, चालो करो, बन करो, बन करो, तो इस car के battery का health थोड़ा weak है, इस तो इस चालो करेगे, नेक्स्ट हम इस car का complete electrical inspection करेगे, headlight, fog light, high beam, low beam, hazard, hawn, wipers, so इसके wiper का जो spray है, वो थोड़ा जादा ही उपर जा रहा है, तो इसका nozzle का में adjustment करना पड़ेगा, तो वो हम service में कर लेगे, brake light, reverse light, hazard, wiper, okay, next हम इस car के चारो पाव इंडोस चेक करेगे, तो इस car के चारो पाव इंडोस प्रॉपली काम कर रहे है, ORVM, FM, okay, steering control, okay, AC, okay, light, okay, okay, so in every general service हम car का detail service health report त्यार करके ओनर से शेर करते, अभी हम जनरल service के last stage में है, अभी हम car को भार से प्रॉपर वाश करेगे, इंटिया वैक्यूम क्लीनिंग करेगे, डैसबड पॉलिश करेगे, अट इंजन बे भी पॉलिश करेगे, यह सारी चीज़े हमारे जनरल service में इंक्लूड होती है, अगर आपने वीडियो अब तक देखा है और आपको वीडियो पसंद आया हो, तो प्रीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आप हम इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो, जहां आप कामरे वक्षब के साहे लेटेस्ट अप्डेट्स में लेगी, इस कार का कम्प्लीट जनरल service हो चुका है, आपको जल्दी मिलूगा अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग टोपिक के साथ, आपको अप्डेटी मोटरिंग, स्टेशेफ,